Welcome to P W only I A S. स्वागत है आप सभी लोगों का current affairs के हमारे आज के इस सेशन में। आज एक मार्च दो हज़ार चौबीस है। तो चलिए अपने इस सेशन में आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं कि ऐसे कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं जिन पर आज बातचीत होनी है। यूँ तो कई सारे इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं जिन पर आज हम डिस्कशन करने वाले हैं। इन आर्टिकल्स पर बेशक चर्चा होगी, लेकिन उसके पहले देखते हैं द हिंदू में बिल्कुल से फ्रंट पेज पर क्या है। आप जैसे ही द हिंदू को ओपन करते हैं आपको मिलती है एक news about the disqualification of six rebel M L As. Himachal Pradesh में राज्यसभा के इलेक्शंस हुए। राज्यसभा के इन इलेक्शंस में कांग्रेस के छह एम एल एज ने वोट किया बी जे पी के फेवर में। इसके अगेंस्ट में कार्रवाई हुई और उन्हें डिस्क्वालीफाई कर दिया गया। तो क्या उन्हें डिस्क्वालीफाई किया गया है इस क्रॉस वोटिंग के लिए? नहीं, उन्हें डिस्क्वालीफाई किया गया है जब बजट को प्रपोज किया जा रहा था असेंबली में तो उनकी अब्सेंस के लिए। स्पीकर ने यह कहा कि जब बजट को प्रपोज किया जा रहा था तो उन्हें वहां प्रेजेंट रहना था और वोट करना था गवर्नमेंट के फेवर में, जैसा कि उन्होंने नहीं किया। And that is the basis for their disqualification. Disqualification करने के बाद वो अपने पद से हट जाएंगे। तो ये पॉलिटिकल टर्मोइल है जो कि राज्यसभा इलेक्शन के बैकग्राउंड में चलता रहा है और उसी रेफरेंस में ये न्यूज़ आपको बिल्कुल से फ्रंट पेज पर मिल जाती है। चलिए आगे बढ़ेंगे। उसके पहले आपके लिए अवेलेबल हैं उड़ान बुकलेट्स। आप इस क्यू आर कोड को स्कैन करके इन्हें डाउनलोड कर सकते हैं और अपने हिसाब से पढ़ाई कर सकते हैं। These books are free of cost as you know. चलिए इसी के साथ आगे बढ़ेंगे। पहला आर्टिकल जो हमारा है that is about United Nations Human Right Council U N H R C. अभी हाल फिलहाल में पाकिस्तान ने एक बार फिर से वही पुराना वाला राग अलापा जम्मू एंड कश्मीर का, जब United Nations Human Right Council की मीटिंग हो रही थी, इंडिया ने यहां पर मुद्दा रेज किया पाकिस्तान के डेट ट्रैप होने का और कहा गया कि पाकिस्तान एक ऐसा देश जो अपनी कंट्री के डेट्स नहीं चुका पा रहा, जो लगातार टेररिज्म में लिप्त है और हर जगह परेशानियां खड़ी करता है, उसे सबसे पहले तो चिंता करनी चाहिए अपने देश की और वहां पर हो रहे ह्यूमन राइट वायलेशंस की, ना कि यही पुराना राग बार बार जो उन्होंने पकड़ के रखा हुआ है उसे गाते रहना चाहिए। इसी रेफरेंस में न्यूज़ में आ गया United Nations Human Right Council. बात करते हैं क्या है ये। United Nations Human Right Council को बनाया गया था united nations जनरल असेंबली के द्वारा दो हज़ार छह में। इसके पहले हालांकि ऐसा नहीं है कि ऐसा कोई इंस्टीट्यूशन नहीं हुआ करता था, इसके पहले हुआ करता था कमीशन ऑन human rights. तो जो कमीशन ऑन human rights था ना, उसे ही रिप्लेस किया था United Nations Human Right Council ने। क्या काम दिया गया इस संस्था को? इस संस्था को काम दिया गया कि आप ह्यूमन राइट को ग्लोबली प्रमोट और प्रोटेक्ट करो, ह्यूमन राइट वायलेशंस को आप एड्रेस करो और रिकमेंडेशन दो कि कैसे हम ह्यूमन राइट की सिचुएशन को और बेटर कर सकते हैं। कहाँ पर है ये body headquartered? This is headquartered in Geneva, Switzerland. यहीं पर ये हेडक्वार्टर्ड है। चलिए जब इतनी बात हो ही गई है तो मेंबरशिप पर भी बात कर लेते हैं। सैंतालीस मेंबर स्टेट्स हैं united nations जनरल असेंबली में। अब ये जो मेंबर स्टेट्स हैं ना, इनका रीजन वाइज डिस्ट्रीब्यूशन होता है ताकि पूरी दुनिया को एक क्लियर कट रिप्रेजेंटेशन मिले। जैसे कि अगर सैंतालीस मेंबर्स यू एन एच आर सी में होते हैं तो यहाँ पर थर्टीन सीट्स अफ्रीकन स्टेट्स के लिए बुक कर दी जाती हैं ताकि अफ्रीका को एक प्रॉपर रिप्रेजेंटेशन मिल जाए, ताकि अफ्रीका को एक प्रॉपर रिप्रेजेंटेशन मिल जाए। एशिया पैसिफिक रीजन को तेरह सीट्स दी गई हैं as usual. Latin American and Caribbean states को मिली हैं आठ सीट्स, वेस्टर्न यूरोपियन और बाकी के स्टेट्स को मिली हैं सात सीट्स, वहीं ईस्टर्न यूरोपियन स्टेट्स को मिली हैं छह सीट्स। तो ये डिवीजन हुआ है। मेंबर्स तीन साल का टर्म पूरा करते हैं। तीन साल का एक टर्म पूरा हो जाने के बाद उनका तुरंत से री इलेक्शन नहीं हो सकता, हालांकि बाद में वो वापस से इलेक्ट ऑफकोर्स हो सकते हैं। कहने का मतलब ये है दो लगातार टर्म्स नहीं मिलेंगे। यहां पर देखो, एक प्रेसिडेंट और चार वाइस प्रेसिडेंट होते हैं इन रीजनल ग्रुप्स को रिप्रेजेंट करते हुए, जो मिलकर इसके ब्यूरो में काम करते हैं। अब मामला ये है कि कैसे काम करता है ये U N H R C. U N H R C की अगर आप काम करने का मैकेनिज्म समझना चाहो तो देखो, इनके पास मतलब एक जो office of high commissioner of human rights है ना, जो जगह जगह पे जाके रिपोर्ट्स वगैरह तैयार करते हैं, उनके साथ यू एन एच आर सी एकदम काफ़ी क्लोजली इंगेज होकर काम करता है और यू एन के जो स्पेशल प्रोसीजर्स हैं उन्हें भी संज्ञान में लिया जाता है। ये अपना खुद का काम और अपनी खुद की फंक्शनिंग हर पाँच साल में रिव्यू करते हैं। और यू एन एच आर सी के बारे में सबसे खास बात होती है यू पी आर, इसे तो आप कभी मत भूलना, and that is universal periodic review. ये सभी यू एन मेंबर स्टेट्स में किया जाता है। तो जो इंडिया का यू पी आर है आप उसके बारे में ज़रूर से देख के रखो। यू पी आर में होता क्या है कि जो united nations का ये यू एन एच आर सी की जो टीम है वो आती है और हर मेंबर स्टेट में जो ह्यूमन राइट की कंडीशन है उसे इवेल्युएट करती है, और ये समय समय पे होता रहता है। उस इवेल्युएशन के बाद वो एक रिपोर्ट तैयार करते हैं और उसी रिपोर्ट को यू पी आर कहा जाता है, यूनिवर्सल पीरियोडिक रिव्यू। जब भी इंडिया का यू पी आर तैयार होता है तो कुछ कंट्रोवर्शियल मुद्दे बीच बीच में आ जाते हैं, जैसे कि कश्मीर का मुद्दा आ जाता है, जहां पर भारत सरकार का ये ज़रूर कहना रहता है कि जो ह्यूमन राइट काउंसिल है वो बायस्ड दिखती है और कहीं ना कहीं ये वेस्टर्न कंट्रीज़ के टूल के तौर पे काम करती है। ये आरोप लगते रहते हैं। united nations के जो स्पेशल प्रोसीजर्स हैं उसमें इंडिपेंडेंट ह्यूमन राइट एक्सपर्ट की बात की जाती है, जो ह्यूमन राइट इशू के ऊपर ना केवल एडवाइस देते हैं बल्कि रिपोर्ट्स को भी तैयार करते हैं। ये सिविल सोसाइटी ग्रुप्स को भी अलाउ करते हैं कि अगर आपको लगता है कि कहीं पर ह्यूमन राइट के वायलेशंस हो रहे हैं तो आरोप लगाइए, आप आरोप लगाइए, उसके बाद अगर उस ओर United Nations human right council का ध्यान जाता है तो फिर वो जांच पड़ताल करेंगे। देखिए, जो यू एन एच आर सी है वो कम से कम साल में तीन बार मीटिंग करते हैं, तीन से ज़्यादा बार भी कर सकते हैं, लेकिन कम से कम तीन बार मीटिंग ज़रूर करेंगे। और इनकी जो तीनों मीटिंग्स हैं उनको मिलाकर कम से कम दस हफ्ते की बातचीत ज़रूर होनी चाहिए। ये कोई स्पेशल सेशन भी बुला सकते हैं अगर वन थर्ड मेंबर से रिक्वेस्ट करते हैं कि कहीं पर सीरियस ह्यूमन राइट्स के वायलेशन हो रहे हैं तो तो ये तो यू एन एच आर सी का ओवरऑल मामला जो हमने यहाँ पे डिस्कस किया। हम आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट आर्टिकल की ओर, and that is about India's semiconductor mission. Union cabinet ने, जिसे चेयर करते हैं हमारे प्राइम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी जी, उन्होंने अप्रूव किया है तीन सेमीकंडक्टर यूनिट्स को, ताकि इंडिया में जो इकोसिस्टम है सेमीकंडक्टर और डिस्प्ले मैन्युफैक्चरिंग का वो बेहतर हो। देखो, जो भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस हैं वहाँ सेमीकंडक्टर का इस्तेमाल किया जाता है। इंडिया अभी भी सेमीकंडक्टर के लिए चाइना और ताइवान के ऊपर डिपेंडेंट है। यही कारण है कि हमारी जो इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री है वो बहुत अच्छी तरीके से ग्रो नहीं कर पा रही। हमारे यहाँ सस्ते और अच्छी क्वालिटी के मोबाइल फ़ोन्स नहीं मिलते, और भी जो इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स हैं वो हमारे यहाँ दूसरे देशों की तुलना में महंगे होते हैं। इसी वजह से हम इम्पोर्टेड आइटम्स को सस्ते रेट्स पर ख़रीद लेते हैं और हमारी जो इंडिजीनियस मैन्युफैक्चरिंग है वो बेटर नहीं हो पाती। मतलब अगर हम इंडिया में इलेक्ट्रॉनिक्स को रिवोल्यूशनाइज करना चाहते हैं तो हमें सबसे पहले फोकस करना होगा इन सेमी कंडक्टर्स के ऊपर जो उसकी बेसिक यूनिट के तौर पर काम करते हैं। सेमी कंडक्टर्स बनाने के लिए कई तरीके के एफर्ट्स किए जा रहे हैं। इसके लिए सरकार ने एक प्रॉपर मिशन भी लॉन्च कर रखा है। उसी मिशन के तहत अभी तीन यूनिट्स को यहाँ पर फाउंड किया गया है जहाँ पर सेमीकंडक्टर्स को बनाने का काम किया जाएगा। अब यहाँ पर जो पहली यूनिट बनाई गई है जिसका नाम है सेमीकंडक्टर फैब, इसे टाटा इलेक्ट्रॉनिक्स प्राइवेट लिमिटेड ने फाउंड किया है। ये गुजरात के धोलेरा में बनाई गई है। इसमें इक्यानवे हज़ार करोड़ का इन्वेस्टमेंट है। दूसरा है सेमीकंडक्टर atgm यूनिट, ये भी वही Tata semiconductor assembly and test private limited के द्वारा बनाया गया है। ये आसाम के मोरीगांव में लगाया गया है और twenty seven twenty seven thousand crore का इन्वेस्टमेंट यहाँ पर है। Semiconductor A T M P unit C G power ने यहाँ पे लगाया है जो कि गुजरात के सनंद में है। यहाँ पर सात हज़ार छह सौ करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया गया है। तो ये तीन यूनिट्स हैं जो इंडिया में सेमीकंडक्टर के प्रोडक्शन को बढ़ावा देंगे, जिससे ओवरऑल हमारा पूरा इलेक्ट्रॉनिक्स का इकोसिस्टम ही बेटर हो जाएगा। देखते हैं कि क्या होता है आगे, लेकिन उसके पहले हम देखते हैं इंडिया के सेमीकंडक्टर मिशन को, जिसके तहत इंडिया ने ये प्लान बनाया कि हम इंडिया में जो सेमीकंडक्टर का प्रोडक्शन है उसे इन्हेंस करेंगे। ये जो पूरा मिशन था ना, इसको दो हज़ार इक्कीस में लॉन्च किया गया था और इसके लिए सरकार ने कहा था कि हम सात हज़ार छह सौ करोड़ रुपए भी खर्च करेंगे। Ministry of electronics and I T के एजिस में, उनके अंडर में ये पूरा मिशन रन किया जा रहा था। एक ऑब्जेक्टिव ये था कि इंडिया में एक सस्टेनेबल सेमीकंडक्टर और डिस्प्ले इकोसिस्टम बने। डिज़ाइन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम को भी लॉन्च किया गया, मतलब कि आप बढ़िया डिज़ाइन डेवलप करो, डिप्लॉय करो, अच्छा इंफ्रा बनाओ, इसके लिए सरकार आपको पैसे देगी। विजन यही है कि अच्छा इकोसिस्टम डेवलप हो ताकि इंडिया एक ग्लोबल हब बने Electronics manufacturing and design में हम कम्पीट कर सकें चाइना के साथ, हमारी डिपेंडेंसी कम हो ताइवान के ऊपर। ये कई सारे मुद्दे रहेंगे इंडिया के सेमीकंडक्टर से एसोसिएटेड। चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट आर्टिकल की ओर, और जो हमारा अगला आर्टिकल है that is about international big cat alliance. बहुत ही प्राइम न्यूज़ है, I will say बहुत ही प्राइम न्यूज़ है। एक एक डिटेल रट जाना क्योंकि यहां से क्वेश्चन आने की पूरी संभावना रहेगी। Be sure about this article. International big cat alliance क्या है? यूनियन कैबिनेट ने अभी हाल ही में इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस को स्टैब्लिश करने को लेकर अप्रूवल दे दिया है। इसका हेडक्वार्टर होगा इंडिया में और इसके लिए सरकार ने वन टाइम एक सौ पचास करोड़ रुपीस का बजट भी पास कर दिया है, जो कि आने वाले पांच सालों के लिए है, यानी कि दो हज़ार तेईस चौबीस से सत्ताईस अट्ठाईस के लिए। ध्यान दीजिए, इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, लेकिन इसे इंडिया ने बनाया है, ये इंडिया में ही हेडक्वार्टर्ड होगा। तो अगर कोई इंटरनेशनल लेवल का एसोसिएशन अलायंस इंडिया बना रहा है तो फिर आप उसकी एक एक डिटेल को खंगालिए, क्योंकि ये सबसे प्राइम क्वेश्चन होगा जो आपके सामने प्रीलिम्स में पूछा जाएगा। आई बी सी ए, इसे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने दो हज़ार उन्नीस में ही इनिशिएट किया था, ताकि एशिया में जो पोचिंग की जाती है बिग कैट्स की, बिग कैट में सात प्रजातियां आती हैं, मैं आपको बता दूं, जैसे कि jaguar, snow leopard, puma, leopard, lion, tiger, cheetah, इन सभी को हमें प्रोटेक्ट करना है, इनकी पोचिंग को हमें रोकना है। इसके पहले दो हज़ार उन्नीस में तो इसे इनिशिएट कर दिया गया। इसका फॉर्मल अनाउंसमेंट हुआ नौ अप्रैल दो हज़ार तेईस को, यानी कि उसके चार साल बाद इसे फॉर्मली अनाउंस किया गया, जब इंडिया के प्रोजेक्ट टाइगर के पचास साल पूरे हुए। नाइनटीन सेवेंटी थ्री में इंडिया ने प्रोजेक्ट टाइगर शुरू किया था और प्रोजेक्ट टाइगर के पचास साल पूरे होने के साथ ही हमने यहाँ पर लॉन्च कर दिया है आई बी सी ए को। अब देखो, सरकार ने तो अपनी ओर से इसको अनाउंस कर दिया, बट यहाँ पर ज़रूरी था कि इसे यूनियन कैबिनेट अप्रूव करे और अभी हाल ही में यूनियन कैबिनेट ने भी इसको अप्रूव कर दिया है। इसी के साथ दुनिया को मिलता है एक बड़ा अलायंस जो जो बिग कैट्स हैं उन्हें कंजर्व करेगा। यहाँ पे सेवन बिग कैट्स को कवर किया गया है, जैसे कि tiger, lion, leopard, snow leopard, cheetah, jaguar और पूमा। इन सभी को यहाँ पे कवर किया गया है, इन्हें कंजर्व करने के एफर्ट्स किए जाएंगे। सत्तानवे रेंज कंट्रीज हैं। रेंज कंट्रीज का क्या मतलब है? वो कंट्रीज जहां पर ये बिग कैट्स पाई जाती हैं, वो सभी वेलकम्ड होंगी कि आप आइए इस अलायंस का हिस्सा बनिए। इसके अलावा कोई भी और देश, कोई भी एक दूसरा देश जो चाहता है कि बिग कैट्स को बचाया जाए, कोई इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन हो, सब welcome है, आइए और हमारे साथ मिलकर काम करिए। तो इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस बड़ी न्यूज़ है, बिल्कुल तैयार रहिए इसके लिए। एक्टिविटीज़ क्या होंगी? हम एडवोकेसी करेंगे कि भाई बिग कैट बचाओ, partnership, knowledge sharing, capacity building, eco tourism, finance tapping, ये किए जाएंगे ताकि बिग कैट्स को बचाया जा सके। रिकवरी एफर्ट्स करेंगे पोटेंशियल हैबिटेट्स में जहां पर उनकी संख्या कम हुई है, वापस से बढ़ाएंगे।
इंटर गवर्नमेंटल प्लेटफॉर्म की तरह ये काम करेगा कंजर्वेशन के लिए। सरकार ने अपनी ओर से एक सौ पचास करोड़ रुपए अगले पाँच सालों के लिए लगा दिए हैं। इसके बाद मेंबरशिप फीस और कंट्रीब्यूशन के जरिए और पैसे इकट्ठा किए जाएंगे ताकि बेटर काम हो सके। गवर्नेंस का स्ट्रक्चर क्या है, ध्यान से सुनिएगा। एक होगी जनरल असेंबली, जिसमें जो भी लोग इस अलायंस का हिस्सा होंगे सभी लोग आ जाएंगे। जो जनरल असेंबली होगी उसमें से एक काउंसिल बनाई जाएगी। इस काउंसिल में कम से कम सात और ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह मेंबर होंगे। इस काउंसिल को इलेक्ट किया जाएगा जनरल असेंबली से ही और इस काउंसिल का जो टर्म होगा वो होगा पाँच सालों का। बनाया जाएगा एक सेक्रेटेरिएट। जो सेक्रेटेरिएट होगा वो काउंसिल के अंडर में होगा, जिसमें होंगे एक सेक्रेटरी जनरल जो कि जनरल असेंबली के यहाँ पर जनरल असेंबली उनको अपॉइंट करेगी काउंसिल की रिकमेंडेशन पे, ठीक है। तो जनरल असेंबली ही सेक्रेटरी को भी अपॉइंट करेगी, हाँ रिकमेंडेशन काउंसिल की होगी। तो सबसे ऊपर होगी असेंबली, फिर होगी काउंसिल और उसके अंदर होगी सेक्रेटेरिएट जो कि ओवरऑल काम देखेंगे। तो ये तो पूरा गवर्नेंस स्ट्रक्चर है आई बी सी ए का। आई बी सी ए रट्टा लगा लो। सिग्निफिकेंस, ये म्यूचुअल कोऑपरेशन को बढ़ावा देगा, कंजर्वेशन और सस्टेनेबल यूज जो नेचुरल रिसोर्सेज का है उसे भी वाइडन करेगा, ठीक है, और क्लाइमेट चेंज को मिटिगेट करने में भी हेल्प करेगा। तो इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल जो हमारे सामने आया। आगे बढ़ते हैं, मामला है आर्टिकल पच्चीस का। Article twenty five of the constitution. Kerala high court में एक प्ली गई थी, जहां पर अभी जो मलयाला ब्राह्मण्स हैं उनके लिए एक एडवर्टीजमेंट आया कि जो आर्चक का पद है वो मलयाला ब्राह्मण्स के लिए ओपन है, वो अप्लाई कर सकते हैं। कुछ लोगों ने यहाँ पर प्ली करी, why only Malayala archak. Archak मतलब मंदिर के प्रीस्ट, उन्हें ही क्यों इस पद के लिए बुलाया जा रहा है। हिंदू कम्युनिटी का कोई भी और मेंबर वर्शिप कर सकता है अगर उसे वेद और मंत्रों की अच्छी जानकारी है, अगर वो क्वालिफाई करता है तो। क्यों एक कम्युनिटी को ही स्पेसिफाई किया जा रहा है कि वो ही आर्चक या फिर प्रीस्ट का पद ले सकते हैं। केरला हाई कोर्ट में जब प्ली गई तो ये बोला गया कि ये आर्टिकल पच्चीस का वायलेशन है, मतलब हर किसी को जो रिलीजन है उसे प्रोफेस, प्रैक्टिस और प्रोपेगेट करने का राइट है, तो केवल एक कम्युनिटी क्यों ही को ही क्यों मंदिर में पूजा पाठ करने के लिए अलाउ किया जा रहा है। हालांकि केरला हाई कोर्ट ने इसे खारिज कर दिया, ये बोलकर कि आर्टिकल पच्चीस जो कॉन्स्टिट्यूशन का है वो आपको मंदिर में जाकर पूजा करने का अधिकार बिल्कुल देता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप आर्चक के पद के तौर पर जो पूरी सेरेमनी है उसे परफॉर्म करेंगे और ये आपका फंडामेंटल राइट होगा, ऐसा कोई भी मामला नहीं है। देखिए, मंदिर में पूजा पाठ करना एक इसेंशियल प्रैक्टिस माना जाता है और उसके लिए जो सर्टेन रिकमेंडेशंस हैं वो एप्लीकेबल रहेंगी, सर्टेन कंडीशंस एप्लीकेबल रहेंगी। आर्चक का जो पद है वो हेरिडेटरी होता है इन जनरल, और ऐसा इसलिए किया गया है क्योंकि उन्हें जो रिचुअल्स हैं, जो पूजा पद्धति है उसकी अच्छी जानकारी होती है। हर किसी को वो जानकारी हो इसकी कम संभावना होती है, इसीलिए ये पद मलयाला ब्राह्मण्स के लिए ही रहेगा। तो यहाँ पर तो देखिए कोर्ट ने आर्टिकल पच्चीस को संज्ञान में इस बेसिस पर नहीं लिया है। आपको क्या लगता है, क्या केरला हाई कोर्ट ने सही किया, या फिर यहाँ पर एक सेकंड थॉट, एक सेकंड ओपिनियन ज़रूर से होना चाहिए कि कोई भी व्यक्ति जो क्वालिफाई है, क्वालिफाई करता है इस पद के लिए, उसे अलाउ किया जाना चाहिए। आप ज़रूर अपनी राय कमेंट बॉक्स में रखिएगा, लेकिन उसके पहले हम बात करेंगे आर्टिकल पच्चीस के बारे में। freedom of religion, सभी को गारंटी किया जाता है कि वो अपनी आत्मा से क्या मानना चाहते हैं, आप कौन सा धर्म फॉलो करना चाहते हैं। आप जो भी धर्म फॉलो करना चाहते हैं आप उसे प्रोफेस कर सकते हैं। खुल के बोलिए, डरिए मत कि आपका धर्म क्या है। आप हिंदू हैं, आप मुसलमान हैं, आप क्रिश्चियन हैं, आप पारसी हैं, आप सिख हैं, आप बौद्ध हैं या फिर आप जैन हैं। हिचकिचाइए मत, खुलकर बोलिए, कोई समस्या नहीं है। It means आपको प्रोफेस करने का राइट है कि आप किस धर्म से बिलोंग करते हैं। प्रैक्टिस करिए अपनी रिलीजियस ट्रेडिशंस को, कस्टम्स को, कोई आपको रोकता नहीं और आप अपने रिलीजन के बारे में अच्छी बातें प्रोपेगेट भी कर सकते हैं। हाँ, इसका मतलब कन्वर्जन कतई नहीं है, लेकिन बिल्कुल आप अपने रिलीजन की अच्छी बातें बोल सकते हैं, बता सकते हैं। ये सब कुछ गारंटी किया जाता है आर्टिकल पच्चीस में। Freedom of conscience, freedom of conscience का मतलब होता है कि आप अपने अंतर्मन से, आप अपनी आत्मा से किस भगवान को मानते हैं, उनके किसी और क्रीचर को मानते हैं, उसकी आपको पूरी इनर लिबर्टी है। वैसे भी फ्रीडम ऑफ कंसाइंस में कोई कर क्या लेगा, मतलब मैं अपने अंदर अपनी आत्मा से जिस भगवान को मानता हूँ मानता हूँ, ये मेरा अपना रिलेशन है मेरे गॉड के साथ, इसमें कोई और कैसे इंटरवीन कर सकता है। हाँ, लेकिन इसके साथ आपको कुछ और भी राइट्स मिलते हैं जो खास हैं, जिसमें पहला है राइट टू प्रोफेस। प्रोफेस करने का मतलब ये होता है खुलकर बोलना कि आपका रिलीजियस बिलीफ या फेथ क्या है। कई सारे देशों में जहां पर रिलीजियस रिस्ट्रिक्शंस होते हैं वहां पर लोग अपने धर्म को छुपाते हैं। वो हैं किसी दूसरे धर्म के, लेकिन अटायर ले लेते हैं किसी दूसरे धर्म का, खुलकर बोलते नहीं हैं दूसरे धर्म के बारे में जिससे वो बिलोंग भी नहीं करते, वो उसकी जानकारी इकट्ठा करते हैं ताकि कैमोफ्लॉज कर सकें। जैसे कई सारी जगहों पर आपने देखा होगा दूसरे फेथ के लोग काफ़ी एग्रेसिव होते हैं, तो उनसे बचने के लिए लोग ऐसा करते हैं। It means कि आपको अपना रिलीजन प्रोफेस करने का राइट नहीं है। आप बोल नहीं सकते कि मैं इस रिलीजन से बिलोंग करता हूं, क्योंकि अगर आपने ऐसा बोला तो आपको मार दिया जाएगा। हमारे यहाँ ऐसा नहीं होता। हमारे यहाँ हर पर्सन को राइट टू प्रोफेस है अंडर आर्टिकल पच्चीस। खुलकर बोलिए कि आपका धर्म क्या है, कोई समस्या नहीं है। फिर मामला आता है राइट टू प्रैक्टिस का। आप रिलीजियस वर्शिप कर सकते हैं, रिचुअल्स, सेरेमनीज और अपनी जो बिलीफ के एक्सप्रेशंस हैं उनको ला सकते हैं सामने। ये है राइट टू प्रैक्टिस। और प्रोपोगेट करने का मतलब क्या होता है कि आप रिलीजियस बिलीफ को ट्रांसमिट कर सकते हैं, डिसेमिनेट कर सकते हैं। जैसे भजन कीर्तन होता है, गाना वगैरह गाया जाता है, हर रिलीजन में ऐसी कुछ प्रैक्टिसेस होती हैं, आप उसको खुलकर करिए। हाँ, इसमें आप किसी को फोर्सिबली कन्वर्ट करने के एफर्ट्स नहीं करेंगे, ये कतई अलाउड नहीं है। आप किसी को कन्वर्ट नहीं कर सकते, आप अपनी धर्म की अच्छी बातें बोल सकते हैं। आर्टिकल पच्चीस इस लिहाज से बड़ा खास हो जाता है। आर्टिकल पच्चीस में रिलीजियस बिलीफ्स यानी कि डॉक्ट्रिन्स और प्रैक्टिसेस यानी कि रिचुअल्स दोनों को कवर किया गया है और ये हर व्यक्ति पर लागू होता है, ना केवल सिटीजन्स पे बल्कि नॉन सिटीजन्स पे भी। कोई अगर इंडिया का सिटीजन नहीं भी है ना, तब भी हम उसको आर्टिकल पच्चीस देते हैं।
ऐसा नहीं कि इसमें एकदम ये एब्सोल्यूट है, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, थोड़ा बहुत तो है। कुछ मामले लागू हो जाते हैं जैसे कि पब्लिक ऑर्डर, मोरालिटी, हेल्थ और बाकी के फंडामेंटल राइट्स जो अदर प्रोविजंस हैं। आप जो कुछ भी कर रहे हैं वो उसके साथ कंट्रेरी <clears throat> नहीं होने चाहिए। आर्टिकल पच्चीस स्टेट को के पास जो कुछ अथॉरिटी होती है उसे रोकता नहीं है। जैसे स्टेट के पास अथॉरिटी है कि वो सेक्युलर एक्टिविटीज़ के लिए किसी रिलीजन की जो प्रैक्टिसेस हैं उनको रिस्ट्रिक्ट कर सकते हैं। हाँ, यहाँ पे वो प्रैक्टिस इसेंशियल नहीं होनी चाहिए, इसेंशियल होगी तो वो नहीं रोकेंगे। बाय लॉ ऐसा कोई लॉ बनाया जा सकता है जो सोशल वेलफेयर और रिफॉर्म करे या हिंदू रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस को हिंदूज के सभी सेक्शंस के लिए ओपन कर दे, इसमें भी कहीं कोई रोक टोक नहीं होगी। एक्सप्लेनेशन की बात करते हैं। कृपाण सिख रिलीजन के लोग कैरी करते हैं और ये उन्हें राइट है। सिख, जैन, बुद्धिस्ट को सर्टेन कंडीशंस में हिंदू टर्म में इवेल्युएट कर लिया जाता है। रिलेवेंस की बात करें तो रिलीजियस फ्रीडम ग्रांट करता है, सिविल लिबर्टी का सबसे बड़ा हिस्सा है ये, और ये सोशल हार्मोनी को भी क्रिएट करता है। खास आर्टिकल रहा ये। हमारा अगला आर्टिकल neolithic age के बारे में है। Department of ancient history and archaeology, University of Madras ने अभी एक बहुत ही पुरानी बरियल साइट को खोदा है, निकाल लिया है, जहां पर हमें मिला है एक बच्चा और उसके बगल में रखे हैं कुछ बर्तन यानी कि पॉट्स। ये neolithic पीरियड का बताया जा रहा है। ये जो चिंगलपट्टू का एरिया है चित्तीमेडु पाथूर का, वहां पे मिला है। अगर किसी बरियल में कुछ बर्तन ऑर्नामेंट्स वगैरह रखे रखे होते हैं तो आइडिया लग जाता है कि यहाँ के जो लोग हैं वो लाइफ आफ्टर बर्थ नहीं, ये तो उल्टा हो गया, बर्थ आफ्टर लाइफ में बिलीव करते थे। मतलब एक व्यक्ति जब मर जाता है तो उसे एक दूसरा जन्म मिलता है, एक दूसरी लाइफ मिलती है। I will say life after death, इसमें बिलीव रखते थे। ठीक है, तो देखो कल्चरल एवोल्यूशन का जो प्री हिस्टोरिक पीरियड है उसमें फाइनल स्टेज हुआ करता था, जिसे हम लोग न्यू स्टोन एज कहा करते थे या फिर neolithic पीरियड कहा करते थे। कुछ खास बदलाव हुए थे इस समय, इस वजह से इसे अलग तरीके से सेग्रीगेट कर देते हैं। जैसे कि इस समय हमने एग्रीकल्चर शुरू किया था और एनिमल्स को डोमेस्टिकेट करना शुरू कर दिया था। होलोसीन इपोक में पड़ता है अर्थ की हिस्ट्री के जो आखिरी ग्यारह हज़ार सात सौ साल रहे हैं ना, उसमें हम बेसिकली मानते हैं कि हाँ neolithic पीरियड था। रफली ये कहा जाता है कि टेन थाउजेंड बी सी के आसपास शुरू हुआ होगा। इन डेट्स में बड़ा वेरिएशन मिलता है। उस वेरिएशन का कारण है अलग अलग एरियाज में अलग अलग समय पर इस पीरियड का शुरू होना और इतिहासकारों में मतभेद होना। इसीलिए कई दफ़ा जब मैं हिस्ट्री पढ़ाता हूँ तो बच्चे बड़ा विवाद कर देते हैं कि सर आपने तो ये डेट बताया, यहाँ पर तो ये डेट लिखा हुआ है, सर यहाँ पर ये डेट कैसे हो गई। तो बड़ा कन्फ्यूज़न हो जाता है। मैं समझाता हूँ लेकिन कई दफ़ा समझाना मुश्किल होता है। जैसे हो सकता है कि नॉर्थ इंडिया में जो neolithic age है वो एक हज़ार साल बाद शुरू हुआ हो साउथ इंडिया से, या हो सकता है कि यूरोप में जो neolithic age है वो इंडिया से दो हज़ार साल पहले या बाद में शुरू हुआ हो। क्यों? क्योंकि neolithic age को neolithic कहने के कुछ आधार है ना। वो आधार मैं अभी आपको बताता हूँ। वो आधार क्या है? वो आधार ये है कि उस समय हमने पॉलिश्ड और ग्राइंडेड स्टोन टूल्स का इस्तेमाल करना शुरू किया, हमने प्लांट्स और एनिमल्स को डोमेस्टिकेट करना शुरू किया, हमने परमानेंट गांव बनाने शुरू कर दिए, हमने पॉटरी एंड वीविंग की शुरुआत करी, हमने घरों को बनाना शुरू किया जो कि रेक्टेंगुलर और सर्कुलर शेप के होते थे। अल्कोहल का प्रोडक्शन शुरू हुआ, आर्किटेक्चर और डेकोरेशन की शुरुआत हुई और बरियल प्रैक्टिसेस काफ़ी रिफाइंड हो गई और आफ्टर लाइफ बिलीफ के साथ ये काम होने लगे। जब ये सारे काम होने लगे ना, तो हमने उसी फेज़ को, एग्रीकल्चर वगैरह अच्छा होने लगा, उसी फेज़ को हमने neolithic age कहा। अब मामला ये है कि सारी प्रैक्टिसेस क्या नॉर्थ इंडिया में साउथ इंडिया से एक हज़ार साल पहले नहीं हो सकती या बाद नहीं हो सकती? बिल्कुल वही मामला है। इसीलिए जो neolithic साइट्स हैं उनकी एज वेरी करती है। तो एकदम स्पेसिफिकली ये बताना कि नहीं इस दिन इस तारीख मंगलवार से neolithic age की शुरुआत हुई, आज से दस हज़ार साल पहले मंगलवार के दिन बारह बज के तीस मिनट पे neolithic age की शुरुआत हो गई है, ऐसा तो नहीं बोल सकते हम। इसीलिए हम रफ आइडिया बताते हैं और जो डेट्स होती हैं इतिहास में स्पेसिफिकली प्री हिस्टोरिकल पीरियड में वो बड़ा वेरी कर जाती हैं। इसके पहले पैलोथिक एज हुआ करता था और इसके बाद ब्रोंज एज आ गया। ब्रोंज एज जहां पर हम मेटल टूल्स का इस्तेमाल करने लगे, उसके बाद ही जो neolithic age है वो डिक्लाइन करने लगा क्योंकि वहां पर पत्थरों का यूज़ होता था। हमारे हाथ जब मेटल आ गया तो फिर तो मामला ही बदल गया, तब हमें रोकने वाला कौन था। तो देखो neolithic एरा के साथ ही जो जो कॉपर मेटलर्जी थी मेटलर्जी थी वो काफ़ी स्ट्रांग हो गई, तो ब्रोंज एज की शुरुआत हो गई। ब्रोंज हमारा प्राइमरी मटेरियल बन गया, हम उसी के टूल्स एंड वेपन्स बनाने लगे और जो पुरानी स्टोन की टेक्नोलॉजी थी वो हो गई ख़त्म, और उसके साथ ही हम ब्रोंज एज में एंटर कर गए और neolithic age ख़त्म हो गया। तो ये तो मामला रहा neolithic age का। आगे बढ़ते हैं, हमारा अगला आर्टिकल status of leopard के बारे में है, जिसको लेकर अभी हाल फिलहाल में एक रिपोर्ट आई हुई है और वो जो रिपोर्ट है वो अभी रिलीज़ की करी गई है हमारे Union Minister for Environment Forest and Climate Change के द्वारा। ये जो पॉपुलेशन एस्टिमेशन है इसकी फिफ्थ साइकिल थी, पांचवी बार जो leopards हैं उनकी पॉपुलेशन को हमने यहाँ पे काउंट करा है। दो लोगों ने मिलकर ये काम किया, नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी और Wild Life Institute of India. Collaboration state forest department का भी रहा, वही लोग तो मदद करते हैं। leopard की पॉपुलेशन को हमने टाइगर रेंज स्टेट्स में इवैल्यूएट किया जहाँ पे टाइगर्स पाए जाते हैं। मेथोडोलॉजी में कई तरह तरीके इस्तेमाल किए जाते हैं। पहला होता है फुट सर्वे, उनके जो पैरों के निशान होते हैं हम उनको आइडेंटिफाई करते हैं। हर टाइगर के अलग अलग होते हैं तो पता चल जाता है कि ये सेम का है या अलग का है। तो six lakh forty one thousand kilometre के एरिया में ये काम किया गया, प्लस कैमरा ट्रैप्स, लगभग थर्टी टू थाउजेंड लोकेशंस पे कैमराज लगाए गए और हम वहाँ पे उनकी फ़ोटो खींच लेते हैं। फ़ोटो खींच के देखते हैं कि ये अलग अलग हैं या एक ही leopard है जो बार बार हमें दिख रहा है। इसके अलावा हमने लगभग फोर लाख नहीं, यहाँ पर four crore seventy lakh eighty one thousand photographs click किए। उसके बाद उनको हमने क्रॉस चेक किया और हमें पता चला कि हाँ कौन सा leopard किस तरीके का है। ठीक है, I U C N status leopard का है वल्नरेबल, this is vulnerable. किस स्टेट में क्या पॉपुलेशन है वो डेटा यहाँ पर आपकी स्क्रीन पे है, मन करे तो पॉज करके पढ़ लेना, ना मन करे तो कोई बात नहीं। यहाँ पर देखो की फाइंडिंग्स की बात करते हैं। Thirteen thousand eight seventy four individuals estimate किए गए हैं प्रीवियस स्टेट एस्टिमेट के कंपैरिजन में स्टेबल है ये। सेंट्रल इंडिया में ठीक ठाक leopard की पॉपुलेशन है, शिवालिक हिल्स में या गैंगेटिक प्लेन्स में I will say. Madhya Pradesh में सबसे ज़्यादा स्नो leopards की, यहाँ पे not snow leopard, leopards की पॉपुलेशन है। इसके बाद महाराष्ट्र, कर्नाटका और तमिलनाडु का नंबर आएगा। प्रोटेक्टेड एरियाज की इंपॉर्टेंस है, लेकिन इसके अलावा प्रोटेक्टेड एरियाज के बाहर भी हमें स्नो leopards को बचाना होगा। ह्यूमन leopard कॉन्फ्लिक्ट एक बड़ी समस्या है और प्रोटेक्टेड एरियाज के बाहर भी इस बात के ऊपर फोकस ज़रूरी है कि हम कैसे इन्हें प्रोटेक्ट कर रहे हैं। चलो, हमारा जो अगला आर्टिकल है वो National Commission for Backward Classes के बारे में है। वेस्ट बंगाल की सरकार एक बार फिर से परेशानी में है। उन्होंने रिकमेंड किया था तिरासी कास्ट को कि इन्हें सेंट्रल लिस्ट में अदर बैकवर्ड क्लास यानी कि ओ बी सी की कैटेगरी में डाल दिया जाए। National Commission for Backward Classes ने निशाने पे लिया है वेस्ट बंगाल की सरकार को कि ये कदम कितना सही या गलत है। इसी रेफरेंस में एन सी बी सी न्यूज़ में आया। N C B C National Commission for Backward Class, इसे सेंट्रल गवर्नमेंट ने कॉन्स्टिट्यूट किया था National Commission for Backward Classes Act nineteen ninety three के तहत। हालांकि दो हज़ार अठारह में the constitution one hundred and second amendment यानी कि एक सौ दोवां एक सौ दो जो संशोधन था, अमेंडमेंट था, उसके जरिए हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में article three thirty eight B add किया गया और इसे मिल गया एक कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस। इसमें होते हैं एक चेयरपर्सन, वाइस चेयरपर्सन और तीन मेंबर्स। कौन अपॉइंट करेगा? अपॉइंट करेंगे हमारे प्रेसिडेंट। मेंबर्स को रैंक और पे सेक्रेटरी का मिलता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में। ये इन्वेस्टिगेट और मॉनिटर करते हैं किसी भी ऐसे मैटर को जो सोशली और एजुकेशनली बैकवर्ड क्लास के लिए बहुत ज़रूरी हैं। स्पेसिफिक कंप्लेंट्स आती हैं तो उसको भी देख लेते हैं। सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट का ध्यान रखते हैं, प्रोग्रेस को इवेल्युएट करते हैं। इनकी एनुअल रिपोर्ट आती है जो जाती है प्रेसिडेंट के पास और प्रेसिडेंट उसे रख देते हैं पार्लियामेंट के सामने, ठीक है। और ये अपनी जो ड्यूटीज़ हैं प्रेसिडेंट या फिर जो पार्लियामेंट को स्पेसिफाई करती है वही ये करते हैं। तो ये तो एन सी बी सी का मामला हो गया। एन सी बी सी की रिपोर्ट्स की बात करते हैं तो ये पार्लियामेंट के दोनों हाउस के पास जाती है और इनकी रिकमेंडेशंस पे फिर बातचीत होती है। इनकी पावर सिविल कोर्ट की होती है, मतलब ये किसी को सम्मन कर सकते हैं, इंक्वायरी करवा सकते हैं, कोई भी सबूत मांग सकते हैं। यूनियन और स्टेट गवर्नमेंट से ये कंसल्ट करते हैं, ठीक है, मतलब इनको कंसल्ट किया जाता है। जब भी कोई मेजर पॉलिसी डिसीजन होता है ओ बी सी से एसोसिएटेड तो सरकार एक दफ़ा इनसे बात कर लेती है, पूछ लेती है। इनके पास अपने खुद के प्रोसीजर्स को भी रेगुलेट करने का राइट होता है। इफेक्टिव इंप्लीमेंटेशन पे इनका फोकस होता है और कंसल्टेटिव बॉडी के तौर पे भी काम करते हैं। चलो, लास्ट सेशन में जो मैंने आपसे प्रश्न पूछा था अबाउट जीनोम सीक्वेंसिंग, उसके तीन के तीनों गिवन स्टेटमेंट करेक्ट है। लेकिन आज आपके लिए है एक खास सवाल। आपको बताना है कि राइट टू मैरी किस आर्टिकल के एम्बिट में आएगा। Article nineteen, twenty one, twenty five, twenty nine. फटाफट आंसर करिए इस क्वेश्चन को कमेंट बॉक्स में। सेशन की पी डी एफ मिलेगी आ, हमारे टेलीग्राम चैनल पे, जिसका क्यू आर कोड आप ये है, स्कैन करके वहां पहुंच जाइए। हर बार की तरह मैप बेस्ड क्वेश्चन, ये है साउथ अमेरिका का मैप, रेड कलर में हाईलाइटेड कंट्री कौन सी है, फटाफट इसका नाम और इसकी कैपिटल कमेंट बॉक्स में मेंशन कर दीजिए। इसी के साथ हमारा आज का ये सेशन समाप्त होता है। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।